और आज हम लोग अपनी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं BOYCOTT CHINA के बारे में। आखिर ये जो हमारा पूरा देश, या फिर आप मान लीजिए ट्विटर पे भी अगर आप देख रहे होंगे तो ट्रेंडिंग चल रहा है हैशटैग BOYCOTT CHINA, CHINA के प्रोडक्ट्स को यूज करना बंद करें या फिर उनकी जो सामान, जो उनके फोन्स हैं उन्हें लेना बंद करें। तो क्या ऐसा बिल्कुल पॉसिबल हो सकता है कि हम इतनी जल्दी इतना बड़ा ये जो मार्केट है CHINA का इसे बंद कर सकें? इन सभी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। हम ये भी देखेंगे कि क्या CHINA को BOYCOTT करने के बाद INDIA को कितना नुकसान होगा और कितना फायदा मिलेगा। इन सभी चीज़ों के बारे में हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस कर, डिस्कस करेंगे। तो मेरा नाम है शिवम, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले देखिए CHINA किस नंबर पे आता है। अगर हम अपने ट्रेडिंग पार्टनर्स को देखते हैं तो जो CHINA है वो सेकंड लार्जेस्ट नंबर पे आता है, मतलब 11.3 इसका आप कह सकते हैं <clears throat> इसका ट्रेडिंग पार्टनर है हमारे साथ। ओके, ये CHINA के साथ है। ओके, और अगर मैं बता दूं आपको, अगर हांगकांग को भी साथ में ले लिया जाए इसका, तो ये हमारा एक्चुअली में सबसे ज्यादा जो सबसे बड़ा जो मार्जिन है वो CHINA के पास चला जाता है। अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे CHINA का अकेले का अगर आप 2019 2018 में देखते हैं तो 10.6% है। ओके, और यूनाइटेड स्टेट्स का 11.3% है, मतलब कि यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो पहले नंबर पे आता है अगर हम लोग अपने ट्रेडिंग पार्टनर्स के बारे में बात करते हैं तो। और हांगकांग का है 3.5%। अगर हम हांगकांग और CHINA को मिला, मिला देते हैं तो हमारे लिए CHINA सबसे ज्यादा जरूरी हो जाता है। ओके, कई बिलियन, कई डॉलर बिलियंस का जो मिलियंस का जो है नुकसान हमें होगा, इतना नुकसान हमें हो जाएगा अगर हमने तुरंत ही इसका मार्केट बंद करने की सोची तो। ओके, ये चीज है कि कौन से नंबर पे हमारा जो CHINA है वो पार्टनर आता है। इसके बाद देखिए कि क्या INDIA भी ऐसा ही CHINA के साथ हो रहा है जैसा CHINA हमारे लिए इतना बड़ा, मतलब हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है CHINA, पहले नंबर पे हमारा ट्रेडिंग पार्टनर है, तो क्या INDIA के साथ भी ऐसा है? तो इसका जो अगर सिंपल भाषा में आंसर है तो बिल्कुल नहीं। हम लोग जो CHINA के ट्रेड में है उसमें सिर्फ 2.1% वो करते हैं, अपना हिस्सा देते हैं उन्हें, और हम लोग ट्वेल्थ पोजीशंस पे आते हैं। अगर आप पोजीशन वाइज देखें तो ट्वेल्थ पोजीशन पे हम आते हैं, और इन, और CHINA क्या आता था, फर्स्ट पोजीशन पे आता था। कितना बड़ा फर्क आ जाता है, है ना। और यहीं पे अगर हम देखें तो यूनाइटेड स्टेट्स 13.7% जैसे बताया मैंने आपको, इस तरीके से है। तो अगर हम लोग CHINA को BOYCOTT करने की बात करते हैं तो हम, मुझे ऐसा लगता है कि हमें ज्यादा नुकसान होगा CHINA से, क्योंकि हमारा उस, उस पे इतना ज्यादा हम लोग उस पे डिपेंडेंट हैं CHINA के प्रोडक्ट्स पे कि हमें सबसे ज्यादा नुकसान होगा। CHINA को हो ना हो वो बात की बात है, लेकिन हमें बहुत बड़ा नुकसान होगा अगर हमने CHINA के जो सारे प्रोडक्ट्स हैं उन्हें BOYCOTT करने की सोची भी तो। ओके, तो ये है सिंपल भाषा में कि अगर CHINA ने, CHINA से BOYCOTT होता है तो हमें ज्यादा नुकसान होगा CHINA से। अब देखिए अगर ट्रेड की आप बात करें तो किस तरीके से वो हिट कर सकता है। अगर आप लोग देखें कि 2000 से लेके 2018 के बीच में, तो यहाँ पे CHINA का किस तरीके से जो ग्राफ है वो इंक्रीज हो रहा है, लेकिन अगर INDIA पे देखा जाए तो इतना कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ा है। 0.6, परसेंट था, जो कि अब 3.1% हो गया है, जो कि कोई इतनी बड़ी बात है नहीं। अगर हम लोग उसके शेयर्स की बात करें, जो एक्सपोर्ट्स होता है टोटल, वो सिर्फ 3.1% है। लेकिन अगर CHINA पे देखा जाए तो 1.7% से 1.7% से वो 15.3% पे पहुंच चुका है। इतना बड़ा इंक्रीमेंट जो देखा जा रहा है, ये बहुत ही बड़ी चीज है। और इसे अगर हम बंद करते हैं ट्रेड को, इस एक्सपोर्ट को अगर हम बंद कर देते हैं, इस इंपोर्ट को अगर हम बंद करते हैं, तो INDIA को नुकसान ज्यादा होने वाला है। ये चीज आप समझ जाइए, INDIA को बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है इससे। अब देखिए कि CHINA किस तरीके से अपने आप को बताता है, दिखा रहा है उनका। तो अगर हम लोग CHINA की बात करें तो हम लोग CHINA के लिए बस एक स्मॉल शेयर रोल करते हैं या फिर एक स्मॉल पार्ट हम लोग रोल करते हैं CHINA पे, ओके। और CHINA का एक्सपोर्ट इंपोर्ट हमारे देश में इतना ज्यादा है कि हम लोग उस पर बिल्कुल डिपेंडेंट हो चुके हैं। हम लोग का जो सबसे बड़ा, सबसे लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर जो है वो CHINA है हमारे लिए, ओके। और CHINA के लिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, CHINA के लिए तो दूसरी कंट्रीज भी हैं जो कि वहां पे ट्रेडिंग करती हैं, वहां पे एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट्स होते हैं उनके, वो हमसे ज्यादा है। जैसे मैंने आपको बताया ट्वेल्थ पोजीशन पे है INDIA अगर CHINA की ट्रेडिंग के बारे में बात करें तो, जो कि बहुत बड़ा एक नंबर होता है। अब देखिए अगर CHINA BOYCOTT करते हैं तो उसके इन्वेस्टर्स भी हमारे हाथ से निकलेंगे। यहाँ पे अगर आप इन्वेस्टमेंट देखिए तो चाइनाज इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा हमारे होती है, बहुत ही ज्यादा नंबर पे CHINA की इन्वेस्टमेंट होती है। अगर आप यहाँ डाटा देखते हैं 2014 से लेकर 2019 के बीच में, तो एक ह्यूज इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, जो कि सबसे बड़ी चीज दिखाता है CHINA पे, मतलब हमारा CHINA पे डिपेंडेंसी दिखाने वाला, ओके, जो कि काफी बड़ी बात है, मैं आपको बताना चाहूंगा। अब देखिए लोग यहाँ पे ट्विटर पे सिर्फ ये दिखा रहे हैं कि hashtag boycott China, hashtag China product ban, ये सारी चीजें दिखा रहे हैं। लेकिन अगर आप देखिए खुद ही, और अगर मैं आपको बताऊं एक छोटी सी बात कि अभी कुछ दिनों पहले ही CHINA के फोन जो थे वो सेल पे आए थे, और मैं आपको बता दूं कि 90 सेकंड्स के अंदर वो आउट ऑफ स्टॉक हो गए थे। तो इतनी जैसा हम, जैसा हम दिखा रहे हैं लोगों को, वैसा लोग कर नहीं रहे हैं उस बात को। देखिए ग्रेजुअली चीजें होती हैं, धीरे धीरे करके चीजें होंगी। अगर हम सोचें कि हमने तुरंत ही आज ये शपथ ले ली कि हम नहीं खरीदेंगे CHINA का प्रोडक्ट तो CHINA का मार्केट बिल्कुल खत्म हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। जैसे कि हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने बोला था कि हमें आत्मनिर्भर बनना है, तो उसके लिए धीरे धीरे करके ही काम करने पड़ेंगे हमें, जिससे कि हमारा देश भी धीरे धीरे करके बढ़े। अब कोई भी चीज तुरंत नहीं होती है। अब अपनी प्रिपरेशन को ले लीजिए कि अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो आप एक रात पहले पढ़ के नहीं जा सकते हैं, उसमें टाइम लगता है, और जब बड़ी चीजें करनी होती हैं तो बहुत ज्यादा टाइम लगता है। तो बस हमें क्या करना है, अपने देश के साथ रहना है और उसकी मदद करनी है, और बिल्कुल ऐसी काम नहीं करने हमें कि अभी हमने CHINA का फोन हमारे पास है तो हम उसे तोड़ दें। अब देखिए पहले तो आपने पैसे दे दिए उन्हें, तो यहाँ पे नुकसान आप ही का हो रहा है। आपने फोन तोड़ देंगे, फिर आप दूसरा फोन खरीदेंगे, पैसा किसकी जेब से जाएगा, आपकी जेब से जाएगा। तो ये सारी चीजें बेवकूफी वाली कोई जरूरत नहीं है ऐसे करने की। आपको अपने पास जो भी चीजें हैं आप वो कीजिए। हाँ, ऐसा कर सकते हैं आप प्रोडक्ट ना खरीदें आगे से, जरूरत है आपको तो खरीदना पड़ेगा, आपको अपनी जेब का भी ख्याल रखना है, वहां पे सब कुछ देख के चलना पड़ता है।
तो यही थी मेरी आज की पूरी वीडियो। I hope कि इससे आपको एक वाइड विजन मिल गया होगा कि CHINA और हमारे बीच का जो BOYCOTT वाले बात जो सिस्टम चल रहा है उसमें कितना बड़ा डिफरेंस आ जाता है अगर हमने CHINA को BOYCOTT किया। तो जाते जाते कुछ लाइन है कि अगर आप स्ट्रेस को नहीं झेल सकते तो सक्सेस को भी नहीं संभाल पाओगे। तो स्ट्रेस झेलना सीखिए, अपने आप को बताइए, खुद समझाइए, खुद मोटिवेट हुई अपने ही काम के लिए, आपकी जिंदगी काफी आसान हो जाएगी। तो यही थी मेरी वीडियो आज की। I hope कि इस वीडियो से आपने काफी कुछ सीखा होगा। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Good bye.